गूद बॉर्निंग BA Secondaire की मानव एक भूगोल की क्लास में आज हम देखते हैं मानव भूगोल की प्रक्रती के बारे में तो पिचली क्लासों में जैसे हमने बताए कि मानव भूगोल की परिवाशा क्या है मानव भूगोल किनका अध्यान करता है यह कैसे एक अंतर विशेक विशे है तो अभी देखते हैं मानोभुगोल की प्रकृति मानोभुगोल जो है इसकी जो प्रकृति है वो अंतर विशेक है मानोभुगोल की प्रकृति अंतर विशेक है जैसा कि हमें प्रिवाशा में देखा कि मानोभुगोल जो है वो मानव को एक सक्रिय कारक मानती है जो अपने प्राकृतिक परिवेश के साथ अंतर करिया करता है तो इसकी प्रक्रती अंतर विशेक है जहाँ इसमें जो देखो जो एक्टिव कारक है वो कौन-कौन है जहाँ प्रत्वी की सत्य है और इसके परियावरण पर भोतिक परिस्थिती या परियावरण के उपर मानव प्रक्रियाओं इसमें दो चीज आ गई, एक आ गई आपकी भोतिक परिस्ति थी और दूसरी होगी मानव प्रक्रियों, मानव प्रक्रियों के उधरन क्या हैं, जिसे सामाजिक, सांस्कृतिक, जनसांखी किये, आर्थिक यम्राजदिक गतिविदियां, इनके संधर्ब में जो स्थानिक व्या इसके विशेचेत्र में सम्मिलित हैं, प्रक्रियों के इसमें जो दूसरा है, मानव की क्रियाएं, मानव क्रियों कौन कौन से हैं आपकी, यह हैं सामाजिक, सांस्कृतिक, जनसांखी किक, आर्थिक और राजनितिक गतिविदियां, इनका स्थानिक अध्यन किया जाता है, इनकी स्थानिक व्यावस्ताओं का अध्यन मानव भूगोल की प्रकृति में नहीं थै, वस्तुत है, इसको फिर डिफाइन कर रहे हैं, वस्तुत है, मानव भूगोल जो है, भूगोल का एक प्रमुक छेत्र है, और उन तरीकों या प्रक्रियाओं से संबंदित है, जिन में स्थान और परियावरण मतलब स्पेश और जो एन्वार्मेंट है वो मानवी अगतिविद्यों को आधार भी प्रदान करते हैं और उनसे प्रभावित भी होते हैं मतलब दोनों एक दूसरे से प्रभावित भी होते हैं उन सीमाओं और आउसरों के आधार पर मानव क्या करता है अपने परिवेश को परिवेश के साथ समायुजित होता है हम पढ़ेंगे मानव भूगल के तीन सिद्धान्त जो है उनमें एक सिद्धान्त आपका है परियावरन समयोजन का सिद्धान्त तो उसमें क्या होता है यह वही बात कर रहा है जो परियावरन समयोजन का सिद्धान्त है उसी की बात कर रहा है यह बोल रहे हैं कि प्रत्वी ज क्योंकि वो तक्निकी प्रगति करता है तो तक्निकी प्रगति के मात्यम से प्रकृति द्वारा जो प्रदत सीमाएं हैं एवं जो आवसर हैं उनके साथ मानव अंत्रक्रिया करता है और अपने अपने परियावरन अपने परिवेश जो भी उसके आवशकता हैं उनको प्रकृत प्रकर्ती द्वार्वी prandata, प्रदत , प्रदत, और संसोधित करता है तो यह जो बात कहना चाह रहा है सिज्छार त्वार्व स्वीशे द्वाटोर को पड़ेंगे और दूसरी बात ये जो आउसर और सीमाओं की बात कर रहा है इन आउसर और सीमाओं के आधार पर मानव भुगोल में जो मानव परियावरण अंतर संबंद है इसमें हम देखेंगे मानव परियावरण इंटरेक्शन अंतर संबंद ये प्रकृति द्वारा प्रदृत सीमा और आउसरों तो इनके बारे में जब हम बात करेंगे मानव परियावन संबंदों की बात करेंगे तो हम तीन मेन संबंद देखेंगे पहला है आपका परियावरन निश्यवाद परियावरण निश्यवाद क्या बात करता है कि जो प्रकृती है उसके द्वारा जो लिमिटेशन्स है वो बहुत जादा है और मानव की जो तक्निके प्रकृती है उनके सामने उच्छ भी नहीं है अर्थार्थ जो मेन फोकस है परियावरण नियतिवाद का वो क्या है कि प्र इसको आपके फ्रांसी से को गोल वेताओं ने प्रमोट किया, वो है आपका संभावाद, उसमें जो मुख्य फोकस है वो मानव पर है, ठीक है, और एक और है आपका, वो है आपका रुकोर जाओ नियतिवाद, इसको भी हम बाद में देखते हैं, तो पहले हम इसमें जो बताना जा रहे हैं कि मानव भुगोल की प्रकरती कैसी है, तो इसको फिर से एक बार देखते है, मानव भुगोल की प्रकृति अंतर विशेख है जो प्रत्वी के परियावरण मतलब प्रत्वी के भोतिक परियावरण और मानवी क्रियाओं मानवी क्रियाओं में सम्मिलित हैं आपके सांस्कृतिक जनसंकिक आर्थिक राजनितिक गतिविदियों इनका सक्रिय अध्यन है भूतिक परिवेश और मान्य परियावरन इनका सक्रिय अध्यन है और ये क्या दिखाता है किसका बात करता है स्थानिक व्यावस्थाओं की स्थानिक व्यावस्थाओं का मतलब है कि जो चीज जहां पर है वहां पर क्यों है ठीक इसके बाद में वही बहुत फिर से बोली है कि प्रकृति कुछ सीमाय प्रदान करती है सीमाओं के साथ साथ प्रकृति कुछ आउसर भी प्रदान करती है जिनको मानव अपने तक्निकी विकास के आधार पर प्राप्त करता है और उनसे अंतर क्रिया करता रहता है दोनों ही सक्रिये हैं सक्रियों के दोनों क्या करते हैं वह एक संतूलन प्राप्त करना चाहते हैं संतूलन के लिए एक साम्यवस्था बिंदू वह एक ऐसा पॉइंट चाहते हैं जहांपर दोनों प्रकृति और मानव दोनों साम्यवस्था में हो ठीक है हैं दोनों परिवर्त तो ये बेसिकली गतिक साम्मे वस्ता होती है डाइनेमिक एक्विलिब्रिम होता है अर्थार्थ जो साम्मे वस्ता का बिंदू है वो परिवर्तित होता रहता है तो कहने का मतलब यह है कि मानव, सक्रिय मानव और गतिशील प्रकृति दोनों क्या गरते हैं? दोनों एक बिंदू की खोज करते हैं एक ऐसे पॉइंट की खोज करते हैं जहांपर दोनों ही एक दूसरे से बेनिफिट जहांपर दोनों को एक दूसरे से लाब प्राप्त हो सके इसमें हमें मानव, मानवे क्रिया है ज्यादा, हमें ज्यादा विजिवल होती है निश्क्रिय कारक है लेकिन वो भी एक सक्रिय कारक है तथा दोनों परस पर क्या करते हैं एक ऐसे बिंदू की खोज करना चाहते हैं जो जो संतूलन में हो तो इसमें बात करते हैं गतिक साम्मेवस्ता किया गतिक संतूलन की इनके फलसुरुप क्या होता है मानव की आर्थिक गतिविदियां और उनके स्थानिक व्याउस्थाएं तीवर तक्निकी विकास के बावजूद भी प्रकृति दौरा नियंत्रित और निर्देशित होती है क्यों निर्देशित होती है क्योंकि प्रक्रती भी एक सक्रिय कारक्की भाती कारिय करता है और मानव केवल उसके दोर प्रदत सीमाओं और आउसरों के भीतर ही काम कर सकता है अच्छा इसमें बात होती है पारस पर एक अंतर के रिया एक दूसरे के समयोजन से निर्धाइत होती है यह दूसरा सिद्धान्त है आपका जो तीन मानव हुगल के प्रमुख सिद्धान्त है उन्हें एक सिद्धान्त समयोजन का सिद्धान्त ही है एक हमने आपको पहले बता दोनों एक दूसरे से समायोजित होने का प्रियास करते हैं संसोधित होने का प्रियास करते हैं इस प्रकार मानव खुगोल की प्रकृति यह है कि दोनों कौन सक्रिय मानव और एस्थिर प्रत्वी सत्य की पारस पर एक क्रिया का अध्यन करना है जहां मानव गुल का प्रकृति क्या है सक्रिय मानव और एस्थिर प्रत्वी सत्य की पारसपरी क्रिया का जधन करना है जहां भोतिक वातावरण में मानव के लिए अवसरों की संभावनाय प्रदान करने के साथ साथ सीमाय भी व्याथ है सेम बात को फिर से यही बोल रहा है साथ ही क्या करना है इसके उत्तर में मानव प्राकृतिक वातावरण को संसोधित करता है और उस वातावरण में समयोजित होता है साथ ही ये जो भोतिक वातावरण और मानव प्रगति की बदलती प्रकृति के साथ परिवर्टित होता रहता है और थार्थ गतिक है ये तो मानव गोल की प्रकृति जो है वो आपने समझी मानव गोल की अब इसको हम शोट में एक बार फिर से बताते हैं मानव गोल की प्रकृति है सबसे पहले तो अंतरविशेक, इंटरडिसिप्लिनरी है, इसमें दो एजेंट्स हैं, जो एजेंट्स हैं या जो कारक हैं वो दो हैं, एक है आपका मानव और एक है प्रत्थ्वी, इसको हम भोतिक परियावरन भी कह सकते हैं, मानव और भोतिक परियावरन, अंतरविशेक क्यों हैं, क्योंकि ये दोनों ही विशेयों के ये कारण और प्रभाव हैं, ये इससे प्रभावित होता है, ये इससे प्रभावित होता है, दोनों एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, दोनों एक दूसरे से प्रभावित होते है जो भोतिक परियAY वररण है यह आपका, इसमें आप क्या देखोगे, मरदा है, सूर्यातप है, पिछ अवो अजुल वायू है, यह सब भोतिक कारक है। मानव कारक मानव क्या है यह सांस्कृतिक कारक है मानव अपनी क्रियाओं हो गया संवाजी सांस्कृतिक संबंद सो गया उन्हाँदार पर कैसे इसको पिरवेश करता यह इन में देखते हैं मानाव और जो आपका भोतिक परियावरन उसके द्वारा कुछ सीमाएं दी गई हैं, कुछ आउसर प्रदान किये गए है तो ये जो सीमाय और आवसर है, इनकी परिधी के भीतर रहते हुए ये जो सीमाय है, जो सीमाय आरोपित है और जो आवसर प्रदान किये गए है, इनकी परिधी के भीतर रहते हुए जो मानव है, मानव अपने आपको क्या करता है, समायोजित करता है मानाव स्वयम को समायोजित करता है या संसोधित करता है अपने परिवेश को संसोधित करता है अब यह जो समायोजन है और जो संसोधन है यह आपका गतिक समायोजन है गतिक समायोजन या गतिक साम्मे उस्था है गतिक साम्मे उस्था क्या हो गई? गतिक समय उस्ता वो बिंदू है जिस पर मानव और परियावरण दोनों समय उस्ता में रहते हैं परिवर्तनशील रहते हुए भी वो समय उस्ता में रहते हैं तो यह आपका समयोजन हो गया और यह समयोजन प्राप्त कैसे करता है मानव यह करता है तक्नीकी प्रगति के माद्यम से तक्नीकी प्रगति के माद्यम से या तक्नीकी प्रगति के माद्यम से मानव ये समयजन प्राप्त करता है तो शोट में हम इसको इधी पूरे जो भी कुछ पड़ा हमने इसको हम इधी हमें 50 words का answer लिखना हो तो हमें क्या लिखता है मानव भूगोल की प्रकृति के बारे में बताने के लिए हम क्या लिखेंगे हम शोट में बोल सकते हैं कि मानव भूगोल की जो प्रकृति है वो अंतर विशेख है जहांपर भोतिक परियावरण और मानविय प्रकृति हैं स्थानिक वियोस्थाओं का अध्यान करते हैं एक जो मानव भूगोल की परहिभाशा है जो जенरली काफी पॉकृलर है कि मानव भुगोल, भुगोल का एक प्रमुख छेत्र है और यह उन तरीकों एवं प्रक्रियाओं से संबंदित है जिन में स्थान और परियावरण मानवे गतिविदियों के आधार भी हैं और परिणाम भी है तो यही बात बोलना जा रहे है कि यह एक अंतर विशेक विशे है जहां पर मानव और भुटिक परियावरण परस पर एक दूसरे से प्रभावित होते हैं तथा प्रक्रती द्वारा प्रदत सीमाएं एवं आवसरों का प्रियोग करते ही मानव एवं परियावरण गतिक संतुलन या गतिक समय उस्ता को प्राप्त करने के लिए सदेव अग्रसर होते हैं तो यह शोट में हो जाएगा तो आप देख लिए जगा इसमें जो भी प्रक्रती देखनी है अब नेक्स वीडियो में हम देखेंगे मानव भूगोल का परिपेक्ष जो प्रस्पेक्टिव क्या है और मानव भूगोल से संबंदित जो विश्य है मानव भूगोल का जो अध्यन छेत्र है वो क्या है इसके बाद में हम हम बात करेंगे मानव परियावरण संबंदों की तो जो मानव परियावरण संबंद है तो जैसे मैंने आपको भी बताया तीन हमारे सलेवस में तीन है केवल नियतिवाद है नाव नियतिवाद है और संभवाद है उसको हम डिटेल में देखेंगे इसके अलावा और भी जो विचार है उनको भी हम शोर्ट में देखेंगे चलो आज के लिए इतना ही थैंकि